असलाम लेकुम नाजीन प्रोग्राम पॉलिटिकल टॉक के साथ मैं हूँ आपकी होच कौकिप फारुकी नाजीन आज हम प्रोग्राम में बाख करेंगे जब से पीटी आई की हुकुमत आई है मसाइल है के पीछा नहीं छोड़ रहे हैं एक तरफ उपोजिशन की रोजाना तनकीद धरनों की धंकी मौलाना फजर रहमान का कामयाब धरना अब एक नई बहस का आगास हो गया है जिससे यकीना मुल्क हिल कर रह गया है हम सब के सामने हैं आखर क्या वज़ा है कि मुल्क से अफरात अफरी का जो खात्मा है वो हमें ग खायब होता दिखाई ही नहीं दे रहा एक तरफ हकूमत की सबसे अहम कामयाबी मुल्क से दैश्टगर्दी का फात्मा है और अमन वामान की सुरत हाल को जो है वो बहतर करना है दूसी तरफ ऐसे हालात जनम ले रहे हैं जो किसी भी हालत में मुल्क के लिए बहतर नहीं हो सक की मुद्ध मुलासबत में तोसी के फर्मान को मुटल करते हुए एक नई भहस का जो है वो आगास कर दिया और बहस मुबासा मुकालमा मुझबत माश्रे की जो है वो पहचान होते है इस पर भी हम बात करेंगे और बात करेंगे वजीर आदम इमरान खालियम और मसलसल कर्फ करेंस के हमारे मुलक के हालात कभी हमें बहतर होते हुए दिखाई देंगे या हाला जूंके तूही ही रहेंगे क्या इस मुलक में शरीफ और आसिपली जर्डारी रही हमें यही असारत अभी फिलहाल जो है नजर आते हैं और इमरान साथ का ये भी कहना है कि सब चोर है एनारो जो है वो किसी को नहीं दिया जाएगा हम देखते हैं अक्सार अपनी स्पिच्चेज में अपने खताबात में जो है इमरान खान ये जुम्ला बार बार दोराते वे हमें दिखाई देते हैं इन तर सुरत हाल पर बात करने जो है हम खुद भी इन से सीखते हैं और इनके प्रोग्राम के जो तद्जी होते हैं वो काफी सॉलिड होते हैं इसलिए ये इशू ऐसा था जिस पर मैंने सोचा के इनको बुलाना बहुत जरूरी है और इनसे बहतर तद्जीया जो है वो आप तक कोई नहीं पहुंचा सकता त जवाम जो है वो भी काफी नाला दिखाई देती है क्या कहेंगे इस पर देखे बात यह है कि आपको पता होगा कि एक स्टेटस को को बरेक किया था पी टी आई ने ये दो जमाते थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लम लीग नून इनका अपस में नैक इसे वो भी इनकी लड़ाईयों की वज़े से जो है फौज जो है इंटर्वीन करती रही है तो अभी जाहर है जब कोई आदमी एक नए आदमी मैदान में आता है तो उसको रिजिस्टेंस तो मिलती है और चूँके हमारे हाँ एजूकेशन का फुगदान है तालीम काम है ल पारिएन ली जाती थी ती कभी पांच साल के लिए वो तो पबी पांच साल के लिए वो अब इमरान खान ने जैसे आपने देखा होगा आपाएस साल तक जदजद की के और वो कहरे थे एक दफाल्लमी है उनको मौका दे दे के पाकिस्तान के वजिर coated में आदम lleg embar کی क्या लगता है, क्या मौका नहीं को मौका मिला है? लेकिन देखें, उनकी जो हकुमत है भी उसको अतना ز가्धा time frame नहीं हुए और मतल laquelle हम देखते हैं, क्यों जो भी हकुमत आती ही ठीक है, वो मसायल के हल निकालती है लेकिन एकदम से तो सबकुछ इतने सालों का बिगाड़ एकदम से तो साही नहीं होगा अपके ख्याल में क्या कहते हैं थोड़ा सा हमने देखा है कि इम्राइब साहाब में कुछ अच्छे एकदमाग भी किये बात यह है कि उन्होंने जो वादा किया था कौम से यह कहा था कि मैं एक नई कियादत लेके आऊंगा अब उनका प्राबलम यह हो गया कि उनको मजबूरन एलेक्टेबल्स के साथ मिलकर हकूमत बनानी पड़ी है और वो लोग जो पाकिस्तान पीपल पार्टी के थे और वो ल अपने उसले आसे देखा जाए तो पीटी आई के जो तदाद है वो कम है वनना अगर लोग इनको ज्यादा वोट डालते और वो यानि को बिसाकियों की जरूरत ना पड़ती तो यह बात यकीन से कही जा सकती है कि वो यकीनां कामयाव होते आपने जैसे का कि ओवर नाइट बहुत खराब थी जैसा कि सब को माईशिक का हमारी बुरा हाल था बुरा हाल था खजाना बिकुर खाली था और अभी भी हम देख रहे हैं मुसलसल मसाल जाए वो बढ़ते ही जारे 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 हैं तो आपने तो उसकी किस्तें भी देनी होती है और जो से जो डोनर्स कंट् लेकिन ये मजबूरी की हालत में उनको मतलब फॉल बेक करना पड़ा आएमेफ के पास जाना पड़ा और उनसे जो है लोन लेना पड़ा तो अब ये सूरत हाल है तो इसलिए वो टेक्सेशन में भी थोड़ा रदो बदल किया है उन्होंने और ये जो सिलसला है उस वक तक जारी रहेगा जब तक कि मुलक अपने पौँपे नहीं खड़ा होगा जब तक कि हमारी लोन क्लियर नहीं होते है अब को कुछ करती भी दिखाई दे रही है आपका तजिया क्या कहता है कि नहीं आएंदा आने वाले वक्तों में जो है इन मसाइल का जो है भी मुमकिन हो सकत है तो जब मुलक में अफरा तफरी का समा पड़ेगा तो अब वो उसको देखें अफरा तफरी को देखें लाइंड आडर को देखें धरना को देखें कि मुलक की तरकी के लिए काम करें अब यह तो सोचना है लेकिन इसमें एक जो बात है न वो यह है कि इमरान खान साब न जो हमारी opposition जमाते हैं उनको बिलकुल neglect किया हुआ है डे वन से जो के सही नहीं है देखें opposition और हकूमत दी जमातें जो हैं वो मिलकर मुलक चलाती है और बगहर opposition के जमूरी हकूमत में कोई हकूमरानी का कोई तसवर नहीं है तो ठीक है वो assembly में आके शोर मचाते हैं opposition वाले तनकीद करते हैं तो opposition का तो काम ही तनकीद होता है यह थोड़ा ज्यादा तनकीद करते हैं और तो कोई इसमें खास बात नहीं है तो इसलिए जरूरत इस बात की है कि पहले आप अपने अंदर नहीं मुलक के अंदर unity प्यादा करें जब आपके अंदर unity नहीं होगी तो दुनिया की कोई ताकट भी आगर हम unity दिखा रहे होते तो पाकिस्तान का मुस्बत में बाहर कंट्री में जो आ रहा होतां मिलकुल से क्योंकि हमारे मुलक में unity नहीं है अब देखे ना जैसे करतारपूर रहदारी एक अच्छा एकदाम वजीर आजम इमरान खान ने किया उस पे भी तनकीद करना लोग शुरू हो गए हमारे ही लोग तनकीद करना शुरू है और मुज़ा कश्मीर का जो इस्यू है मसला कश्मीर इसमें थोड़ा जरा बात करना चाहता हूं उसको भी बड़े फॉरम पे उठाया है अमरान खान नहीं लेकिन उसके लोग तनकीद कर रहे हैं करतारपूर का इस्यू कोई निया नहीं था जहां से वायत हैं सिख कहां से आयत हैं हिंदुस्तान से तो हिंदुस्तान के बशिंदे हैं वो इसका मतलब है कि आप सिख्छों को सहलत तो दे रहे हैं इन ए वे लेकिन आप इंडिया को सहुलत दे रहे हैं भारत को सहुलत दे रहे हैं एक लिया से क्यूंकि भारत एक बु चाहे है अब जैसा बोडी कर रहा है वैसा तो हम नहीं कर सकते हैं उसमें हमने फर्क जा रह जाएगा आपने जो उबजेक्शन की बात की तो फरक तो साफ जाहर है ना कि हम बिचते रहे हैं हम तो मिल्लब हर किसम की फैसिलिटी दे रहे हैं लेकिन वहाँ पर आप देख लें एक सो बीस दिन से ज्यादा हो गए हैं वहाँ पर कर्फियू नाफिज है कश्मीर के अंदर जल्मों से तमका पहाड तोड़े जा रहे हैं नवे लाख लोग जो हैं वो कैद किये हुए हैं किसी को आप एक दिन बंद कर दे हैं और उसको बोले हैं गासे नहीं ने कर दे हैं अच्छा यहां पर मैं आप से एक चीज़ पूछना चाहूंगी कि मसले कश्मीर का हल तो हम तो बच्पन से देखते आ रहें आप भी देखते आ रहें क्या लगता है आपको मसले कश्मीर का हल कैसे मुम्किन हो सकता है हर तरहां से कोशिश करके देख ली आदमी फौरम पर भी ये मसला उठाया गया है लेकिन खामोशी हमें हर तरफ सन्नाटा सन्नाटा दिखाए दे रहा है आदमी बरादरी की खामोशी पर जो है वजीर आजम इमरान खान ने वो भी सवाल उठा दिया है क्या कहेंगे इस पर देखें बादी है कि मसला कश्मीर जो है वो आज का नहीं है जैसे आपने कहा पुराना मसला है आपने भी देखा होगा सुनती आ रही है हम भी देखते आ रहे है 1947 का है और एक ही हमारा इशू था लेकिन हमें ये बात देखो तस्लीम करनी पड़ेगी जब तक आप अपनी गलतियों को तस्लीम नहीं करेंगे तो आपनी इसला नहीं कर सकते खारजा सदा पर हम लोग बुरी तरह से नकाम हुए है हम इस एक मसले के बारे में यानि कि जतनी आलमी ताक्ते हैं 160 मुलक हैं हम उनकी सपोर्ट भी हासल नहीं कर सकते इसको तो आप चोड़े हमारे जो इसलामी मुलक हैं 53 कंटीज वो ऐसी है वो भी हमें अभी रेखें जब इमराँ खाम साब नहीं तकरीर की थी तो क्या मतलब कितने लोगों ने हमें सपोर्ट किया तीन चार मुलकों ने हमारे साथ खड़े हुए लेकिन सुपर पावर सदर्ट ट्रॉम्प ने भी बोला था कि मैं सालिस होने का किर्दार अदा करना चाहता हूं और ऐसे और लोहों ने भी कहा था सदर्ट ट्रॉम्प के बियानों पर तो आप बहतर है ना ही जाए उनका जिक्र ना करें क्योंके वह बारत गुबामब ने भी यही बात की थी कि मैं मतलब इसमें कोशिश करूंगा मसला किश्मीर रहल करने की तो आपको क्या लगते हैं सिर्फ यह बातों की हद तक जो अपने फारन अक्चेंज को बढ़ाना चाहता है बोर्ट एक्सपोर्ट के अवाले से तो उसको निगलेक्ट नहीं कर सकता तो इसलिए उसका जुकाओ ज्यादा है तो इसका जिकर आपने देखा होगा प्राइम मिनिसर ने भी कहा था कि एक तरफ तो माशी है उसकी जादा जो है वो वाइलेशन कर रहे हैं जैसे अमेरिका है बहुत किसी एक आदमी को कुछ हो जाए लेकिन आपने मतल्ब इतने टाइम से देखे आपको लगता है कि कभी पहले इस तरह का जुए जो है कश्मीर पर हुआ हो इतना जादा आपने कोई ऐसा दोर देखा है कि इ जैपी ओर वर्निंग मेजारिटी से इंडिया में आई है और बतकिसमती से उनकी हमारी तरह जो सुप्रीम कोर्ट हैं या हाई कोर्ट से हो इतना अज़ाद नहीं हैं जैसे वहाँ हैं आपने देखा होगा कि सुप्रीम कोर्ट में भी एक एस लोग लेकर गए हैं लेकिन वह पर भी वो टस्स मस्च नहीं हुए क्या उनको नजर नहीं आता कि इतने दिन से वहां कर्फियू नाफिस है पांच अगस से लोग भूखे मर रहे हैं प्यासे मर रहे हैं तो यह मतलब यह हैं कि बेहिसी का समय है वही बात आ जाती है कि हम बुरी तरह से नकाम हो गए हैं हाल कंट्री में इतना और फिर इसमें हमारे अपने अंदर यूनिटी नहीं है जैसे कि हमने पहले कहा सबसे जरूरी बात दिया यह है कि जब तक हम अपने अंदर एक यक चहतिक शोर नहीं करेंगे हम एक बन के बात नहीं करेंगे मजीद भी गुफ्तकू कर सलसला जारी रह हुआ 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 है है Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. Swami Kashi Guruji is a specialist in bringing back your loved ones. He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours. Aapke depression, family, court problems or bishumar misail ke halka dhava karte hai. Swami Kashi Guruji से राप्ता कीजिए 647-765-6311, 647-765-6311, address 565 Markham Road, Scarborough. Welcome back नाजरींग, बेक बेक पिजाने से पहले हम तद्जिया आप तक पहुचा रहे रहे थे हैं, मुक्तार बड़ साब का. और कुछ बात कर लेते हैं, All Parties Conference के बाद, Opposition रहनुमाओं का प्रेस Conference के बाद, ये कहना है कि हुक्मरानों को रुकसत करके मुन्तगब हुकूमत जो है, वो लाना चाहते है, इस पर क्या कहेंगे? नहीं, नहीं के बात ही है कि वो, Opposition का जो Stance है, ये बिल्कुल घलत है, एक तो ये है कि पाकिस्तान में आपने देखा होगा हर election के बाद, कोई ऐसा election जो कहता है कि धानली एक तो नहीं हुई है और वो कभी एकसेप्ट नहीं करते हैं, अब हमने तो ये वतीरा बना लिया है कि जो भी election होगा, उसको हमने ये ही कहना है कि ये सब धानली की पैदावार है, अब ये selected और elected, अब बात या है कि अगर ये वजिर आजम selected है तो बाकि सारे पूरा पर जो पार्लिमेंट है, वो भी फिर selected है, क्योंकि बकायदा वोटिंग होई है, election commission ने, बीस, 21 रुपए है, इसके ओपर खर्च किया है, election commission ने तवाम voters, मतलब कठा करने में और उसके ओपर बड़े expenditure होते हैं, तो एक तरीके कार से ठीक है, कहीं कहीं, मतलब यह है, कि कोई अगर घपला हुआ है, तो वो छोटा मुटा तो खार उसमें होता है, और उसके लिए फोरम मजूद है, चीफ election commissioner, वहाँ आप जाके complaint कर सकते हैं, लेकिन यह जो selected की रट है, अगर वो selected है, आप opposition parties अगर यह समझती है, कि यह election rigged हुआ है, तो सारे assemblyों से इस्तीफ election चाहते हैं, तो ऐसा तो ना कभी हुआ है, ना ऐसा होगा, अगर ऐसा होना होता तो इमरान खान का तो तारीखी धरना था, एक सो चब्वीस रोज का, तो उसमें तो कोई तबदीली नहीं आई, बेशमार ऐसे उसमें मौके आए जब के गवराहट थी हकूमत में, तो यह होके भी पहले तो इनिशली नहोंने संजीत की से नहीं लिया था इसको, लेकिन बाद में फिर देखा के भाई, यह मामलात बिगड रहे हैं, तो फिर उनसे बात चीत, अच्छा आपको लगता है कि कभी हमारे मुल्क के हालात बहतर होंगे, क्या लगता है आपको, यह यह य क्या होते हैं, लेकिन फिलहाल इसका दूर दूर तक इमकान नहीं है, उसकी वज़ा है कि इस कौम में ना तो पेशेंस है, ना टॉलरेंस है, आप इसका मुझारा ऐसे देखें, अगर आपने किसी कौम के लोगों का मिज़ाज चेक करना हो, तो उसका ट्रैफिक निजाम दे तक आपका रविया ठीक नहीं होगा, आप मुलक को ओन नहीं करेंगे, जातियात के उपर पड़े रहेंगे, हम तो अपने मुलक में एक बड़ा मसला देखते रहते हैं, क्या इस मुलक का मसला नवाज शरीफ और जर्दारी लगते हैं आप? यह इस मुलक का मसला तो मेरे ख अपलाई कर रहें, उस में जब एक ही सफ में खड़े हो जाएं, महमुद और याज, ना कोई बंदा रहे, ना कोई बंदा नवाज, स्वीपर से लेके उपर तक, टॉप मैं तक जो है, वो अकाउंटेबल हो, तो मेरा ख्याल है कि यह मामला जो है, यह सही हो सकते हैं, आपक यह भी दो कनून यहां पर है, अमीर के लिए लग है, गरीब के लिए लग है, यह चीज़ जो है, वेस्ट में यह नहीं है, वहाँ अगर किसी ने कनून की खिलाव वर्जी की है, तो उनकी नजर में सब बराबर हैं, कोई वी आई पी नहीं है, वहाँ कोई शधादा आ यह फलाँ डिपार्टमेंट का इसको आदनी लगाना, यह पुलिस का है, इसको नहीं छेड़ सकते, यह इसका तालुख फौज से इसको कुछ नहीं कह सकते, तो जब तक हम चीज़ों से बाहर नहीं निकलेंगे, रूल बनाने वाले ही रूल की खलाफ वर्भी करेंगे, तो जाते हैं, मुन्तखिब होकर, उनका काम होता है, लेजिसिलेशन करना, कानून बनाना, कानून किस के लिए बनाते हैं, अवाम के लिए, तो ऐसे कानून बनाय जाते हैं, जिससे के अवाम की मुशकलात हल हो, उनको रोजगार मिले, उनको सेक्योरिटी मिले, आपका आइन का आर्टिकल यही कहता है कि the first and foremost duty of government is to protect the life and property of each and every citizen, irrespective of caste and creed. उसका तालोग किसी भी फिरके से हो, यह है कि हकुमत की जिमेदारी है, तो मैं आप से काउंटर सवाल यह करता हूँ, क्या आप समझती है, क्या हकुमती अपनी जिमेदारी पूरी कर रही है? नहीं, मैं तो नहीं समझती, मुझे तो कुछ ऐसा नजर ही नहीं आता, बेंगा जैनलिस, अगर मैं अपना तद जिया दूँ तो. अभी लेटली यह हो रहा है कि शौपिंग सेंटर्स के अंदर दो तीन लोग आते हैं और लेडी जो शौपिंग करने आती हैं, उनके पर्स चीन के ले जाते हैं, उनके जेवरात उतार लेते हैं, अब लेटस डिवैलमेंट यह हुई है. तो हमने प्रोटेक्ट क्या करना है तो जब तक हम कानून को फालो नहीं करेंगे अची तरह से, उस वह तक बात नहीं परेंगे, कानून क्या कहता है, आप ने पकड़ा और आप उसको सदा दे, अगर एक आदमी है, उसने मर्डर किया, दो आदमी उने देखा है, तो उसका फैसला कितनी देर में होना चाहिए, एक अफ़े में हो जाना चाहिए, यहां तो तबील तबील अरसा दराज हो जाता है, केस चाहिए, यहां तो जस्देश साल, बीस बीस साल, पंदरह, पंदरह साल, लोग मर जाते हैं तब भी केस फाल फिर बन, अज़ी चीफ जचीछ ताब ने काया है, उन्होंने च्छतीस केसिस का फैसला किया है, तो च्छतीस लाग एक बहुत बड़ी तदाद होती है, लेकर अब सवाल यह पैदा होता है, कितने सालों का जो कठा हुआ हुआ था, बैक लॉग वो उन्होंने कलियर किया है, तो हमारे हैं जब तक यह इसमें तबदीली नहीं आएगी, जब तक त हैंबरों की तनखा कितनी होगी, गाड़ी कौन सी मिलेगी, पेटरोल कितना मिलेगा, टेली फून कितना होगा, हाउस इरेंट किया होगा, इसके ओपर तो काम होता है, इसमें अपोजिशन हुकूमत सारे कठे हो जाते हैं, अच्छा हम अकसर देखते हैं, इमरान खान साहब जो हैं, अपनी स्पीचिस खताबाद में कह रहे होते हैं, कि सब चोर हैं, एन आरो किसी को नहीं मिलेगा, क्या कहते हैं इसके उपर? देखें, बात ही है, कि मैं तो इससे अब इतफाक नहीं करता हूँ, अब जब उन्होंने अलेक्शन कंपेंड चलाया था, तो उस वक्त ये मतलब ये उनका वो था, और उनके दो पॉइंट थे, कि मैं करॉप्शन का खात्मा करूँगा, और गरीबों की हालत बेतर ये उनके, उन्होंने खुद हिकावा अपनी तक्रीरों में, तो ऐसा तो अभी कौन कोई नजर नहीं आ रहा, लेकिन आवेज़े वजीर आजम अब उनको ये बार बार कहने की जरूरत नहीं, पहली बात तो ये है कि ये उनका डुमेन ही नहीं है, कि मैं चोरों को नहीं छो मुना ख्याल है कि एक दफ़ा कहना ठीक है, अब हर तकरीर में ये रिपीट करना मुनासब नहीं है और उनके शायाने शान भी नहीं है, पहली बात है, अच्छा, अब आगे बढ़ेंगे कुछ बात करेंगे, सुप्रीम कोट आफ पाकिस्तान ने जरनल कमर जावेद जो है, उनकी मुदत मुलाजमत में तौसी के फर्मान को मौतल करते हुए एक नहीं मुझबत बहस का आगास हमें होता दिखाई दे रहा है, इस पे क्या कहेंगे, जिस पे कापी हर्चल भी हमें दिखाई दे रही है, मैं ऐसी बात कोई नहीं करना चाहता कि मेरे खलाब भी क क्योंकि मामला भी चल रहा है, होफुली यह एक दो दिन में इसका फैसला आ जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि 29 नमबर इस दी लास्ट है, जब उन्होंने रिटायर होना है, लेकिन सवाल यह पैदा होता है कि एक इशू जो अगस्त में, वो 18 अगस्त को इनका नोटिफि किया, तो होना नहीं चाहिए था, जब इतनी बड़ी उनके पास टीम बैटी हुई है, पड़े लिखे लोग हैं, कानून दान बैटे हुए हैं, तो इससे तो जाहर हुआ कि उनकी टीम जो है, वो नाएहल लोगों पर मुश्तमिल है, यह तो बिलकु बात सामने है, देखें प्राइम मिनिस्टर, उनका कोई काम नहीं है, कि वो किताबें पड़ें और कानून को देखें, उसके लिए उनकी एक टीम होती है, जो इनको गाइड करती है, जो इनको एडवाईस करती है, बताती है, तो इसका मतलब है कि उनके पास नाहे लोग हैं, वनना यह बात होनी न प्रियार किया, फिर अब यह जो एक लिहास से अगर देखा जाए, मैं तो कहूंगा कि यह जिसे ने भी पेटिशन दाखिल की थी, वो एक उसमें एक शरारत का पहलू जरा मुझे नजर आता है, मेरी रायम, उसकी वज़ाई यह है, जदा जान दूच के यह किया है, उसकी उसकी वज़ाई यह है कि 29 नवंबर को उनकी टर्म शुरू होनी है और साथ ही उन्होंने चार-पांच दिन पहले यह मतलब यह है कि चैलेंज किया, तो अभी यह चूंके कोर्ट में है इसके उपर लेकिन यह है कि जो प्रसीजरल एरर्स हैं, वो नहीं होने चाहिए थे, य एक इतनी बड़ी अपॉइंटमेंट होती है और प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिट है, पड़े लिखे लोग बैटे हुए हैं, तो हम देनी सुना कि इस इशू के उपर प्राइम मिनिस्टर ने किसी आदमी को निकाला हो, किसी आफसर को निकाला हो, देखें जब तक आप अकाउंटेबिलिटी नहीं करेंगे, जब तक आप सजा नहीं देंगे, जब तक ऐसे लोगों को निकालेंगे नहीं, अपने अंदर जो बैठे हुए हैं, तो उस वक्त तक मतलब यह है कि मामला तो तो फिर ऐसी चलते रहेंगे, तो मेरे ख्याल में, इसका जो देखें एक यहां से देखा जाए, तो गौवर्मेंट की जो स्टांस थी अभी भी वो सही नहीं है, उसकी वज़ा यह है, बेस्ट जो था आप्शन हकूमे के पास यह था, बगएर कोई इन्होंने अभी अमेंडमेंट भी की हैं कानून में, जब उन्होंने पॉइंड आट किया है, तो पॉइंड आट करने के बाद जो अमेंडमेंट है, इसका मतलब है कि उन्होंने गलत काम किया था कोई, इसलिए तो इसको सही किया है, इसका काम था, कुछ ना करते हैं, पेश हो जाती इनकी टीम सुप्रीम कोड में, और उनको कहती ही चीफ चेस्टे साहब को जो बेंच है, कि जी हम से प्रोसीजरल एरर्स हुए हैं, और हम एपलोजाइस करते हैं, और जो भी आपने अब्जरवेशन की हैं, हम उनको सही कर देंगे फॉरी तोर पर, और इसलिए हमें इस तफ़ाँ माफ किया जाए, और आइंदा हम ज्यादा हित्याद बरते हैंगे, मेरा दिल यह क यकीनन इस पे गोर करती हैं, और मामला जो है वो फॉरी तोर पर ही खतम हो सकता है, अब हम तो यहां प्रोग्रम कर रहें पता नहीं, इसका आउट कम क्या होता है, लेकिन अभी भी होप अगेंस्ट होप है, कि तिंग्स विल बी सॉर्टेड आउट, एमी केबली को, इसमें वो नहीं है, लेकिन यह है कि जो एक लिया से देखा जाए तो यह मतलब इस तरह की जो डिस्टेस्ट फुल चीज़ें हैं, इस से मुलक की भी बदनामे होती है, इदारों की भी बदनामे होती है, तो हमें यह कोर्स ऑफ एक्शन जो है, डाप्ट करना चाहिए था, अगर आ मैं यह कहूंगा कि जो एडवाईज करने वाले हैं, तेके ऐसे मौके के उपर दो स्कूल अफ थार्ट्स होते हैं, एक यह कि टकरा जाओ, एक यह होता है कि जुग जाओ, तो यह दोनों जो फोर्सेस हैं आपस में लगी रहती हैं, अब यह फैसला करना होता है बहुस ने, क जुगने का जुगने का जुगने का यह नहीं मतलब कि जी हजूर नहीं है, जुगने का मतलब है, आपनी गलती को ओन करें और आइंदा से यह कहें कि जी हमने करेंगे। करेंगे जुगने का जुगने करेंगे। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. Swami Kashi Guruji का कहना है कि वो आपकी तमान समस्याओं का हल जानते हैं. Swami Kashi Guruji is a specialist in bringing back your loved ones. He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours. आपके डिप्रेशन, family, court problems और बेशुमार मिसाइल के हलका दावा करते हैं. Swami Kashi Guruji से राप्ता कीजिए 647-765-6311. 647-765-6311. Address 565 Markham Road, Scarborough. Welcome back नाजरीन. भेख पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे आर्मी चीफ, जनरल कमर जावेद, बाजबा के हवाले से, उनकी मुद्ध मुलाजमत के हवाले से हम तद्जिया जो है वो पेश कर रहे थे. अब कुछ बात कर लेते हैं, अमरीका के एक्टिंग सेट, जो सेकेटरी है. उन्होंने सीपेक के हवाले से जो है, वो तनकीद की है, बड़ी तनकीद जो है, वो सामने आ रही है. खास वज़ा क्या है? जान लेते हैं. जी, आपने बड़ा अच्छा सवाल गिया है, बर्निंग टॉपिक है आज कर. असल में बात यह है के अमेरिका और इंडिया अपस में उनका नेक्सेस है, जैसे मैंने शुरू में भी बात की थी के वो स्ट्रेटिजिक पार्टनर है. तो इस लिहाँ से वो पहले दिन से ही अमेरिका जो है, पाकिस्तान के खिलाफ है, सीपेक के हवाले से. और सीपेक जो कुछ चाइना हमारा, देखें, 49 में हमने उनको रेकरिकनाइस किया था. और पहला मुलक सा जिसने हमें दोसीगाद बढ़ाएं बिल्कुर रेकरिकनिशन दी थी. तो अब सवाल ये पैदा होता है कि हमारे तो उनके साथ बड़े रिलेशन्स हैं, वो कहते हैं न, मशूर है कि रिलेशन्स आर हायर देन मलाया, अब न, हेमलायाज, और स्वीटर देन हानी, और डीपर देन ओशन. तो ये हकीकत भी है, उन्होंने हमें बड़ी हमारा साथ द कार के लिशू हो, कभी भी उन्होंने उस तरह से हमारा साथ नी दिया, जिस तरह से के चीन ने हमारा साथ दिया है. तो अब ये सी पैक जो है, ये एक बहुत बड़ा परोजेक्ट है, ये गेम चेंजर एरिये के लिए, खिते के लिए, मिडल इस्ट वालों के लिए, और सें उन्होंने जो अपने रेफिरंस दिया है, एक्टिंग सेक्टरी आफ स्टेट जो है, इलिस वेल्स, उन्होंने नाम है, उन्होंने वहां पे वाश्किंटन में तकरीर करते हैं ये बात की है, ये ये जो पाकिस्तान के उपर लोन्स हैं, और चाइना जो दे रहा है, तो ये अगर किसी वज़ा से पाकिस्तान जो हम लोन उनको दे रहे हैं और आपकी इतला के लिए यह लोन जो है वो तकरीबर फोर पॉइंट नाइन बिलियन डालर का है और जो हमने लोन लिया एगा है और इसकी जो इंटरेस्ट रेट है वो तू पांट स्री परसंट है रजिखी वेरी नॉ्मिनर तो उनो ने यह का आए के ये उन टैन्थ भी नी बनता जो पाकिस्तान के डैट्स है ऩह उन्होंने यह किया है अगर हम समझते हैं कि historically I और वो लुन पे रीपे नहीं कर सकता टाइम पर तो हम उसको डेफर कर देंगे हमने को मजबूर नहीं करेंगे कोडिया आप देंगे अब इस से बड़ी और क्या बात हो सकती है तो अब यह अगर बात वहीं आ जाती है और इसके हमारी वजालते खारजा ने भी तरदीद की है कि ऐसी कोई बात नहीं है लेकिन वो पिजाबी में कहते हैं जो उनों पीड है बस कि सी पेक जो है वो पाकिस्तान की हालत बगलेगा अभी देखें उन्होंने एनरजी के प्रोजेक्ट लगाए है इन्फरास्ट्रक्टर डिवेलब की है फेज वन तकरीबन कम्पलीट हो गया आप रोड्स का अगर नेट वर्क देखें अभी रेलिवेट रैक भी लगने है तो फेज टू के अंदर जो है वो इंडिस्टियल जोन सेट अप होंगे तो यकीन जब इन्डिस्टियल जोन सेट अप होंगे तो जाब अपार्चिनिटी जो है वो मजीद बढ़ेंगी और एकनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होगी तो उससे यकीन पाकिस्तान की जो है माशी हालत जो है वो बहुत बेहतर होगी और आपको याद होगा कि अभी चंद देन पहले इसकी अथारिटी बना दी गई है सीपेक अथारिटी है जिसमें जर्नल आसम सलीव बाजवा को जो है वो चेर्मेन लगाया है चार साल के लिए तो इसकी जो सेक्योरिटी है वो भी हम लोक आफटर कर रहे हैं आर्मी का डिवीजन लगा हुआ है डिवीजन प्लस है तो मेरा ख्याल है कि यह जो अपोजिशन है हमारी यह भी बीच में कुछ हलके ऐसे हैं जो सीपेक के वाले से कि यह नुकसान होगा तो फलाना होगा तो अमरीका भी इसी तरीके से हमारे खिलाफ है वो चाहता है कि मतलब यहाए कि हम, कि वो इंडिया को एक super power की शकल में देखना चाहता है और चीन कि इगे इसन में कड़ा करना चाहता है दूसरी बात ही यह है कि हमें from defense point of view देखना है कि चीन ने हमारी कितनी बड़ी मदद किया है, heavy mechanical complex Texela में बनाया है जे अफ तंडर 17 जहाद हैं इसके अलावा बेश्मार प्रोजेक्ट्स पे काम हो रहा है तो बो मतलब यह है कि हमारे चीन के साथ बड़े अच्छे तालुकात हैं और अमेरिका को यह बात कभी नहीं भूलनी चाहिए कि 70 में जब रिचर्ड निक्सन प्रेजिडंट थे अमेरि अपने जहाद में उसको चीन भेजा था हन्री किसिंजर को एक सीक्रेट ट्रिप था जिससे अमेरिका और चीन के आपस में रिलेशन्शिप जो हैं वो काइम हुए तो उसको तो हमारा वैसे भी इसानमन्द होना चाहिए लेकिन बात वही आ जाती है कि एकनॉमिक इंट्रेस जो हैं वो सुपर सीड करते हैं बलकुल और यही बात जो है वजिर अजम जो है हमारा वो यह कहता है बार बार कि एकनॉमिकली हम जब तक स्ट्रॉंग नहीं होंगे तो अपने पौंपे खड़े नहीं होंगे बलकुल बलकुल कर्दों से च्टकारा नहीं हासिल करेंगे उस जए रहा है उनका चाहे कितनी भी आपकी उनसे दोस्ती हो लेकर जब तक आपको लेटरल जमा नहीं कराएंगे इन दी शेप आप प्रापर्टी पेपर्स हुए जमीन के पेपर हुए बिल्डिंग हुए जो कुछ भी आपके पात तो इसी तरीके से जब एक बड़ी एजेंसी आई-म-फ लोन देती है तो वो भी डिक्टेशन देती है उनकी डिक्टेशन ही होती है कि लोगों के उपर जल्मों से तुम करो किस तरह से करो बिजली का रेट बढ़ाओ गैस का रेट बढ़ाओ तो अभी आपने देखा होगा कि पाकिस्तान में एनर्जी का क्राइस शुरू से रहा है तो अमरीका ने हमारी कितनी मदद की है और दाई कितने प्रोजेक्ट लगाएं जबके उन्होंने अम-ई-उस भी साइन की है और वादे भी की है लेकिन एंड रिजल्ट कुछ नहीं था अब जो एनर्जी के प्रोजेक्ट लगाएं तो वो चाइना लगा रहा है बिलकुल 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 सही आपका तज्जिया है और बिलकुल सही आपने अपना तज्जिया किया के हमें भी स्ट्रॉंग होने के बहुत जरूरत है इसे के साथ ही प्रोग्राम जो है अपने अख्ताम को पहुंचा अपनी होस्ट को कर पारू की कोजा से दीजिये अलहने के बान